पूरी दुनिया को है एक पार्ट पढ़ाना सभी को सोचलाइज बनाना हेलो गाइज दिस संकी सुर में इसी स्केल्स आज मैं आप लोग के सामने लेकर क्या हूं मीनिंगों सोचलाइजेशन सोचलाइजेशन इस प्रोसेस है जिसमें छोटे बच्चे को या किसी परसन को छोटे बच्चे को सीं कि आपको इस दुनिया में किस तरीके से आपके करना है ता कि पूरी उसे एक्सेप्ट करें जैसे धर आपने ज़्यादा गुसा करने के आता है मैं ज़यादा गुस्सा नहीं करता है पहले ही बता दूए करें से जाए बढ़ों का आदर और करना करना हो कशाइट इसको एक्साइपट करती है अगर आप गलत तरी किसे बोलोगे तो society is not going to accept your behavior कुछ example से जिससे guys आपको औरचे तरी किसे पता लएगा कि socialization का हमको कहा कहा कब कब और कैसे कैसे use करना है तो पहले example है schools play an important role in the socialization of children मतलब schools काफी important role play करते हैं बच्चे को socialize बनाने में अब वह भूवस लोग अपने school से सीखते है socialize बना अपने परेंग से सीखते है मुझसे अरे मेरे बच्चे में लेकिर मेरे students बहुत है तो उन students को भी मैं काफी अचीजी चीज़ सिखाने कोशिश करता हूँ तो guys आफ पने second example के तरह तो second example है for some people socialization is just strong point exactly कहीं लोगों के लिए socialization उनका strong point होता है क्योंकि जब भी आप socialization होते हैं लोग आप से automatically जुडते हैं तो guys यही था हमारा meaning of socialization अगर आपको समझ आ गया है तो guys इसको share, like, subscribe, सब कुछ कीजिए जो आपका मन कहता है मैं क्या तो इसको dislike भी कर दोगर आपका मन है ठीक है आपसे मेरे के बाद कि next time play and choice will keep practicing and give your best shot